नमस्कार, मैं हूं प्रकाश तिवारी और इस समय हम आ, आपको लेकर के सीधा आए हुए हैं Barabanki ज़िले में आ, Mati ग्राम सभा में, जहां के हमारे साथ विजयी प्र, विजयी प्रधान जो है वो हमारे साथ मौजूद हैं। आइए उनसे जानते हैं कि यहाँ के क्या हाल रहे इलेक्शन के और किस तरह का जो है इन्होंने इलेक्शन कैंपेन किया और किस तरह से इन्होंने विजयश्री हासिल किया। क्या आपका एजेंडा ऐसा रहा जो आपने इतनी भयंकर जीत हासिल की?
एजेंडा मेरा कुछ खास नहीं रहा, बस तीन चार काम जो मेरे मुख्य थे, जो मेरे पिछले पंचवर्षीय में छूट गया था जब मैं प्रधान था, जो नहीं हो सके, प्रयास किया गया लेकिन वो नहीं हो सके, तो जो पिछले काम छूटे हुए थे वही एजेंडा मेरा था कि पहली प्राथमिकता तो थी कि मेरे पंचायत में एक इंटर कॉलेज बन जाए, खास करके महिलाओं के लिए, कन्याओं का। और दूसरी प्राथमिकता मेरी ये थी कि मुस्लिम वर्ग के लिए एक कब्रिस्तान बन जाए और हिंदू वर्ग के लिए एक शमशान बन जाए।
कब्रिस्तान की आपने बात की, आदमी के मरने की व्यवस्था तो आप कर रहे हैं, लेकिन जीने के लिए स्वास्थ्य सेवाएं बहुत ज़रूरी हैं। स्वास्थ्य सेवाओं में आप जो है क्या दे रहे हैं अपने ग्रामवासियों को? यहाँ पर क्या अस्पताल की व्यवस्था है, यहाँ पर शिक्षा और स्वास्थ्य की क्या व्यवस्था है, ये मुख्य आधार होते हैं, तो इस पर क्या आपका जो है?
देखिए, इस समय प्रेजेंट टाइम में Mati पंचायत से सटा हुआ एक रंदुआ पलही पंचायत है, तो वहाँ पे C S C P S C है, सॉरी, तो वो भी Mati केंद्र उससे जुड़ा हुआ है। तो हमारे हिसाब से यहाँ से करीब एक किलोमीटर के आसपास होगा वो रंदुआ पी एस सी जो है। और दूसरी बात, इस समय जो कोरोना का ये सब इतना वो चल रहा है तांडव, तो उसको देखते हुए परसों चूँकि ईद भी है हमारे मुस्लिम भाइयों की, तो उसको मद्देनज़र रखते हुए हमने जो है व्यवस्था कुछ कराई है अपने पंचायत में कि ज़्यादा लोग इकट्ठे ना होने पाएँ और नमाज़ जहाँ तक हो सके अपने घरों में ही पढ़ें। अगर पढ़नी है तो पाँच लोगों से ज़्यादा इकट्ठे ना हो ईदगाह या ईद में। और कल मैंने जो है तीन चार घंटे के लिए मैंने जो है मशीन बुलवाई है बाहर से सैनिटाइजिंग वाली, तो मेरा कल का तो ये पूरा दिन बिजी जाएगा, क्योंकि मैं पूरे सुबह से लेकर शाम तक जितनी भी पंचायत के हमारे गांव हैं और घर हैं, गली मोहल्ले, हर जगह मैं सैनिटाइजन का काम करवाऊंगा कल।
जीतने के लिए लोगों ने कई प्रत्याशियों ने कई तरह की जो है नीति अपनाई, साम दाम दंड भेद। आपने कौन सी वाली नीति अपनाई, विकास वाली या फिर साम दाम दंड वाली?
देखिए, साम दाम दंड भेद तो मुझे ज़्यादा आता नहीं है। और रह गई बात जीत की, तो भाई मेरे पिछले जो पंचवर्षीय गुजरी मेरी 2010 से 15, तो मैंने जनता के बीच में जाके उनका काम किया, सार्वजनिक काम किया, नाली, खड़ंजा, चकरोट और भी जितने भी मतलब जनता से जुड़े हुए वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन, दिव्यांग पेंशन या आवास वगैरह, तो ये सब हमने काम किए थे। तो अब जनता जो है पिछली पंचवर्षीय का तो देख ही रही थी कि हाँ प्रधान हुए हैं तो ये काम कराया है, तो जनता ने मुझे अपने विश्वास और व्यवहार पे चुना है।
पिछली बार आप प्रधान थे या इसके पहले आप प्रधान थे?
नहीं, मैं जो है सन 2010 से 15 के बीच में जो पंचवर्षीय थे मैं उसमें प्रधान था।
ये बताइए प्रधान जी कि अब की बार जो है और ज़्यादा योजनाएं आ रही हैं लगभग लगभग, क्योंकि पिछली बार आप थे नहीं और पिछली बार जब कोई और अदर प्रधान था तो स्वच्छ भारत पर जो है मोदी जी का बड़ा फोकस रहा है। शौचालय की व्यवस्था आपके पिछले प्रधान जो अब की बार आपसे पहले रहे उनकी क्या थी यहाँ पर आपकी ग्राम सभा में?
देखिए, स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत जो माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी की वो बहुत महत्वाकांक्षी योजना थी और हमारी पंचायत में जो 2015 से 20 के बीच में बीतती है तो एक हमारे मित्र थे हरवंश कुमार, वो भी प्रधान थे, तो उन्होंने बड़ा फोकस किया इस पे और हमको लग रहा है कि हमारी पंचायत में लगभग 90 परसेंट जो है शौचालय लोगों के पास बने हुए हैं और उन्होंने बनवाए हैं और जो दो चार दस परसेंट रह गए हैं कोशिश करूँगा अपनी पंचवर्षीय में कि उनके भी कंप्लीट हो जाएं और हंड्रेड परसेंट जो है शौचालय हमारे यहाँ मोदी जी के योजना के अंतर्गत बन जाएं।
आखिरी सवाल, युवा जो है देश के भविष्य होते हैं, क्या उनके लिए सोच रखा है आपने?
देखिए, युवाओं के लिए तो मेरी जो अभी बताया मेरी प्राथमिकता जो रहेगी इंटर कॉलेज की, अगर महिला होता है तो ठीक है, अगर मान लिए कंबाइंड हो जाता है तो युवाओं के लिए शिक्षा का भी एक विकल्प हो जाएगा हमारी पंचायत में। और फिजिकल व्यायाम के लिए तो मैंने स्टेडियम का जो है सुरक्षा करण कराया था अपने पंचवर्षीय में, तो ये कोशिश रहेगी कि उसमें भी बढ़िया सा मैदान ग्राउंड तैयार करके टीन सेट बाउंड्री वाल वगैरह हो जाए, इससे अपने।
अच्छा प्रधान जी, बहुत ही ज़्यादा जो टिपिकल और जो बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है वो इस समय ये है कि लॉकडाउन चल रहा है और जो इस समय हालात हैं उसको देखते हुए लोग बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। एक एक महीने लॉकडाउन को लगभग पिछले साल की तरह हो गए हैं। तो जिन बेचारे के घर में राशन पानी नहीं है, जो लोग रोज़गार से एकदम कमज़ोर हो चुके हैं, काम पर नहीं जा रहे हैं, ये अंतिम सवाल है लेकिन बड़ा ही अहम सवाल है, उनकी क्या व्यवस्था आप उनके लिए किए हुए हैं?
देखिए, इस समय जो माहौल चल रहा है कोरोना को लेकर के बहुत ही गंभीर और बहुत ही चिंताजनक है और हम तो सबसे अपने Gram Panchayat वासियों से बल्कि पूरे देशवासियों से यही अपील करेंगे कि जितना भी हो सुरक्षित रहें, दो गज की दूरी बनाए रखें, मास्क ज़्यादातर इस्तेमाल करें, बहुत ज़रूरी हो तभी घर से निकलें। और दूसरी बात यह है कि जो इस समय भाई मान लीजिए आदमी अगर बाहर निकल नहीं रहा, लॉकडाउन चल रहा है, तो जाहिर सी बात है उसके पास रोटी का कमाने का पैसे का संकट होगा। तो हमारे यहाँ जो है खाद्यान्न विक्रेता हैं सरकारी, तो मेरी उनसे भी बात होती रहती है कि कोई भी गरीब आए, किसी के पास राशन नहीं है तो आप उसकी व्यवस्था ज़रूर करा दें। वैसे सरकार ने भी दो महीने की गाइडलाइन अभी आई है जल्दी में कि जो है मई और जून का दो महीने का राशन जो है फ्री में मिलेगा। तो।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद प्रधान जी, आपने हमसे बात की और आपने बहुत अच्छा जवाब दिया।